इस वीडियो में आप केमिकल एक्वेशन्स को बैलेंस करना सीखेंगे Law of Mass Conservation यानि द्रव्यमान संग्रक्षन का नियम कहता है कि केमिकल रियक्षन यानि रासाइनिक अभिक्रिया के दौरान न तो कोई एटम यानि परमानू नश्ठ होता है और नहीं बनता है वो न तो किसी चीज से बन सकते हैं और नहीं नश्ठ हो सकते हैं अगर आपको मेरी बात पे भरोसा नहीं है तो बिना किसी चीज के आप एटम बनाने की कोशिश करें किसी भी केमिकल रियक्षन में किसी भी एटम की संख्या नहीं बदलती हलांकि कमपाउंज यानि यौगिक में वो खुद को अलग-अलग तरह से व्यवस्थित कर सकते हैं यहाँ पे ये ऑक्सिजन के 6 एटम्स हैं यहाँ पे और यहाँ पे भी लेकिन सभी में ऑक्सिजन एटम्स अलग-अलग तरह से व्यवस्थे थें केमिकल रियक्षन में बस एटम्स का रियारेंजमेंट होता है हम केमिकल रियक्षन को इक्वेशन के सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं equal sign के दोनों और atoms की संख्या समान रहती है। जब आप chemical equations को balance करते हैं तो atoms सीधी तरह balance नहीं होते। atoms के conservation के लिए chemical equation balance की जाती है। और उसके लिए compounds के सामने number लिखते हैं। यहाँ पे हम O2 के 3 molecules से शुरू करेंगे। इस formula में oxygen के कुल 6 atoms हैं। formula में total atoms पता लगाने के लिए हमने subscript या oxygen में जो छोटी वाली number है उसको 3 से multiply किया है। 3 into 2, 6 होगा। और इस तरह हमें ozone के 2 molecules यानि अनू मिल जाते हैं। अब यहाँ पे subscript 3 है। इसलिए जो number सामने लिखी जाएगी वो 2 होगी। क्योंकि 6 तभी आएगा जब 3 का 2 से multiply किया जाएगा। सामने लिखी गई बड़ी संख्या formula में सब कुछ बदल देती है। वहीं दूसरी और subscript में लिखी गई दूसरी संख्या सिर्फ element को बदलती है। जब आप इस तरह के अलग-अलग formula के symbols को इस्तिमाल करना सीख जाएंगे तो इस तरह आसानी से molecules का पता लगा सकते हैं। Na2O में sodium के 2 atoms हैं और oxygen का 1 atom है जबकि SNO2 में tin का 1 atom है और oxygen के 2 atom है। हमारे पास अगर 2 Na2O है तो हमारे पास sodium के 2 into 2, 4 atoms होंगे लेकिन oxygen के सिर्फ 2 into 1 यानि 2 ही atoms होंगे। वीडियो रोग के बताईए कि इन compounds में oxygen के कितने atoms हैं। Ready? यहाँ पे याद रखने वाली बात यह है कि अगर इसके बगल में कोई number नहीं है तो यहाँ पे एक होगा ना कि zero